Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. ब्रिक्स समिट के एक दिन पहले हमारे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के द्वारा ऑफिशियली ये बताया जाता है कि भारत और चाइना के बीच में Depsang और Demchok को लेके ऑलमोस्ट disengagement का प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पे ऑलमोस्ट का मतलब क्या होता है ये कह पाना थोड़ा मुश्किल है। और अगर हम बात करें इस disengagement process के बारे में तो यहाँ पे जो बात की जा रही है वो सिर्फ दो पॉइंट्स या दो लोकेशन के बारे में की जा रही है, Depsang और Demchok. भारत और चाइना के बीच में बहुत सारे पॉइंट्स को लेके कॉन्फ्लिक्ट है, जहां पे चाइना कुछ और क्लेम करता है और भारत कुछ और क्लेम करता है। इस बीच में जो सबसे बड़ा सवाल अभी भी बना हुआ है कि क्या भारत चाइना के ऊपर ट्रस्ट कर सकता है, क्योंकि भारत और चाइना के बीच में कोई एक स्ट्रिक्ट बॉर्डर नहीं है, तो इसीलिए समय दर समय चाइना कुछ और कहता है और भारत कुछ और कहता है, यानी कि दोनों का जो सहमति है वो एक पॉइंट पे नहीं बन पा रहा। और वैसे भी बहुत सारे जो एनालिस्ट है जिनकी अच्छी समझ है भारत और चाइना के रिलेशन को लेके, उनका मानना है कि जब तक भारत में नरेंद्र मोदी बने रहेंगे और चाइना में शी जिन बने रहेंगे, हम ये मानने की गलती ना करें कि भारत और चाइना के बीच में संबंध नॉर्मल हो गए। ये कंप्लीट तरीके से एक पॉज है, ये खत्म नहीं हुआ है। इस पूरे जो कॉन्फ्लिक्ट है इसको बस रोका गया है। साल 2020 के जून के महीने में गालवान में Indian ट्रूप्स और Chinese troops के बीच में एक वायलेंट क्लैश होता है, जिसमें हमारे 20 जवान वीर गति को प्राप्त होते हैं। वहीं पे अगर हम बात करें चाइना के बारे में तो उन्होंने अब तक ये ऑफिशियली एक्सेप्ट नहीं किया है कि उनके कितने जवान मारे गए, लेकिन जो इंडिपेंडेंट मीडिया आउटलेट्स या न्यूज एजेंसीज है उनका मानना है कि कुछ 40 के करीब मारे गए थे चाइनीज सोल्जर्स भी। इसके पहले 1975 में भी कुछ ऐसा ही घटना घटा था। तो जो यहाँ पे समझने वाली बात है वो ये है कि साल 1975 के बाद ये पहली बार ऐसा घटना होता है जब भारत और चाइना के बीच में संबंध इतने ज्यादा खराब हो जाते हैं। यहाँ पे कुछ बातों को हाईलाइट करना बेहद जरूरी है। अगर किसी भी तरीके से भारत और चाइना के बीच में एग्रेशन बना हुआ था तो क्या वो एग्रेशन बिना शी जिन के मर्जी से था? तो इसका जवाब हम सभी को पता है कि प्रेसिडेंट शी चाइना को संभाल रहे हैं और कोई भी ऐसा काम उनके मर्जी के खिलाफ हो ही नहीं सकता है। तो अगर साल 2020 से लेके साल 2024 तक हम आ गए और किसी भी तरीके से भारत और चाइना के बीच में संबंध अगर खराब रहे तो इसके पीछे का जो एक स्ट्रांग बैकिंग था वो शी जिन का भी था। यानी कि ये जो disengagement बीते सा-, बीते चार साढ़े चार सालों में अगर नहीं हो पाया तो शी जिन नहीं चाहते थे कि भारत और चाइना के बीच में जो संबंध है वो नॉर्मल हो। भारत के मेन स्ट्रीम मीडिया इस एंगेजमेंट प्रोसेस को कुछ इस तरीके से दिखा रहे हैं जैसे कि भारत और चाइना के बीच में सब चीज नॉर्मल हो गया है। वहीं पे अगर आप एक्सपर्ट्स की माने तो उनका बहुत ही साफ और स्पष्ट कहना है कि किसी भी तरीके से हम इस भुलावे में ना रहें कि भारत और चाइना के बीच में जो रिश्ते हैं वो नॉर्मल हो गए। सिंस इंडिपेंडेंस भारत और चाइना के बीच में जो रिश्ते हैं वो खराब ही थे और आने वाले कम से कम पांच सालों में ये रिश्ते खराब ही रहेंगे। उसके बाद क्या होगा वो तो खैर समय बताएगा। जहां तक बात किया जाए Demchok और Depsang के बारे में, तो जैसे कि यहाँ पे disengagement का प्रोसेस शुरू हो गया है और as per government of India या ministry of external affairs almost हम इस disengagement के प्रोसेस को खत्म करने वाले हैं। तो इस प्रोसेस को वेरीफाई करने के लिए ड्रोन का इस्तेमाल किया जाएगा, मैनुअल तरीके से जो हमारे मिलिट्री ऑफिसर्स है वो विजिट करेंगे। यानी कि आप एक एग्जाम्पल की मदद से अगर आप समझना चाहें तो मान लीजिए कि इन सब एरियाज को लेके हमारे बीच में disengagement हुआ, तो हमारे जो Indian फोर्सेस है वो इस एरिया को जाके मैनुअली विजिट करेंगे और ड्रोन का मदद लेंगे, और यही काम चाइना के द्वारा भी किया जाएगा। और इस पूरे प्रोसेस में आप ध्यान रखिए कि सिर्फ दो पॉइंट्स के ऊपर ही बात की जा रही है, Depsang और Depsang। इस बीच हमें एक बात नहीं भूलना चाहिए कि बीते ये चार साढ़े चार सालों में जिस तरीके से चाइना ने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट किया है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के आसपास, इसे हमें नहीं भूलना चाहिए। कहने का मतलब है कि ठीक है, साल 2020 के अप्रैल के महीने तक जो हमारा पेट्रोलिंग पॉइंट था या जो चाइनीज पेट्रोलिंग पॉइंट था, सब वापस अपने अपने एरिया में चले जाएंगे, लेकिन उसके बारे में क्या जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट चाइना किया है अपने एरियाज में, तो ये सारे जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है वो भी हम कह सकते हैं कि बहुत ही प्लान तरीके से किया गया, जहां पे चार साढ़े चार साल तक बॉर्डर पे डिस्प्यूट को बना के रखा गया और इसी बीच में इंफ्रास्ट्रक्चर को भी डेवलप किया गया। हालांकि जिन सब पॉइंट्स को लेके disengagement का प्रोसेस हुआ है, अगर किसी भी तरीके से उन सब एरियाज में कोई इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट किया गया है तो उसको कंप्लीट तरीके से खत्म किया जाएगा, यानी कि उसको तोड़ा जाएगा। तो यहाँ पे जो समझने वाली बात है वो ये है कि हम अधिक खुश ना हो। चाइना ने क्या किया है कि बहुत सारे ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट किए हैं, गांव को बनाया है जिसका यूज सिविलियंस भी कर सकते हैं और मिलिट्री भी कर सकता है। तो अगेन जो समझने वाली बात है वो ये है कि हम इस पूरे प्रोसेस को लेके अधिक एक्साइटेड ना हो, यानी कि जो प्रोसेस हो रहा है disengagement का, इसको हम अप्रिशिएट कर सकते हैं और साथ में government of India, government of China की हम इस पीस प्रोसेस की तारीफ कर सकते हैं, लेकिन इस तारीफ को हम अधिक इमोशनल बेसिस पे ना समझें। ये हमारे सामने the Sunday guardian का एक ओपिनियन आर्टिकल है जिसको लिखा गया है एम डी नालापत के द्वारा। इनकी काफी अच्छी समझ है जियोपॉलिटिक्स और इंटरनेशनल रिलेशंस में, तो इनका भी बहुत साफ कहना है कि हम किसी भी तरीके से भारत और चाइना के बीच में ये जो disengagement process हुआ है इसके बारे में हम कभी भी ये ना सोचे कि ये खत्म हो गया है, इसको बस फॉर टाइम बीइंग इसको रोक दिया गया है, क्योंकि बीते कुछ सालों से शी जिन का जो ध्यान है वो अधिक गया है ताइवान के ऊपर। मतलब ये हुआ कि as compare to India Taiwan को कैप्चर करना या ताइवान को एग्रेशन दिखाना कहीं ज्यादा इजी है। और जहां तक हम बात करें Indian पैरामिलिट्री का या Indian रेगुलर फोर्सेस का, तो इनका काफी लंबे सालों का एक्सपीरियंस और और हमारे पास रेगुलर आर्मी है। और जहां तक बात की जाए क्षमता की या दिलेरी की, तो ये बात मुझे कहने की जरूरत नहीं है। तो जब भी कोई देश किसी दूसरे देश में घुसता है या एग्रेशन दिखाता है तो वो इन सभी बातों का ध्यान रखता है। और किसी भी तरीके से अगर चाइना ओवर एग्रेशन दिखाएगा तो बहुत सारे वैसे देश सामने आ जाएंगे जो चाइना से जिनकी संबंध अच्छी नहीं है। तो यहां से भी एक बात आपको समझ में आना चाहिए, वो ये है कि अगर कल को भारत किसी भी तरीके से पाकिस्तान के साथ उलझता है या वॉर में जाने की सोचता है तो चाइना भी उसे बैकअप करेगा। तो ये होता है जियोपॉलिटिक्स। और हमें बस यही मालूम है कि साल 2020 के जून के महीने में गालवान में क्लैश हुआ था, लेकिन उसके बाद भी बहुत सारे ऐसे क्लैशेस हुए थे, लेकिन फॉर्चुनेटली उसमें कोई भी Indian जवान की कैजुअलिटी या वीर गति को वो प्राप्त नहीं हुए थे। तो इसीलिए भी ये सारे जो न्यूज़ है वो रेगुलर बेसिस पे नहीं आते हैं या नहीं आ पाते हैं। तो शायद हमें ये लगता है कि चीज़ें बहुत ही नॉर्मल हो गई है। गालवान वैली के पहले भी उन सब एरियाज में कहीं ना कहीं एक जो कन्फ्रंटेशन का सिचुएशन था वो बना हुआ था। तो किसी भी तरीके से हम इस गलतफहमी में ना रहें कि भारत और चाइना के बीच में संबंध अच्छे हो रहे हैं। किसी भी तरीके से शी जिन अपनी जो पॉपुलैरिटी है उसको वो कम नहीं करने देना चाहते हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.